प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आस्कृता, नो यूर फेट पान से प्रसन्न होंगे पहाबली हनुमान कटेंगे कष्ट, बढ़ेगा सम्मान हर भक्त महावीर से कल्यान की कामना करता है बजरंग बली को प्रसन्न करने के लिए भक्त जतन भी करते हैं अनुमान जी के मंदिर में भक्तों का ताता सदेव लगा रहता है कोई इनका प्री चड़ावा उन्हें अर्पित करता है तो कोई उन्हें लड्डू चड़ाता है तो कोई चड़ाता है मीठी, बुंदी तो कोई चालीसा या बजरंग बाल का पाठ भी करता है मंगलवार के शुब दिन अकर आप हनुमान जी को उनकी प्रीय वस्तुएं अर्पित करें तो बहुत जल्दी प्रसंद होते हैं पवन्सुत हनुमान और आज हम आपको उनकी प्रीय पान के बारे में बता रहे है महाबली को पान चड़ाने के पीछे का ज्योत्री महत तो कितना है यह तो आप समझ चुके रहे है घ्रीय प्रसंद होते है और भगतों की समस्त मनोकामनाओं की पूर्थी करते है इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तब एल्टर तब नो यूँर फेल टेकिन अब आपको ये बताते हैं कि कैसे बनाएं हनुवान जी के लिए प्रिशेस पाड़ महाबली को चड़ाने वाला पान एकदम ताजा होना चाहिए हनुवान जी के पान में केवल कत्था गुलकंद सौफ डलवाएं ध्यान रखें कि वो पान मीठा और रस भरा हूँ पान में चूना तंबाकू और सुपारी ना डाले संकट मोचन हनुवान अपने भक्तों के हर संकट को दूर करते हैं उनके नाम से कापती है बुरी शक्तियां शनी के कष्टों से भी मिलती है मुक्ती तो आईएव आपको बताते हैं मंगलवार को हनुवान को पान अर्पित करने की विशेस विधी क्या है मंगलवार की शाम को हनुमान मंदिर जाए, हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का पुष्क परपित करें फिर उनके सामने हनुमान चालीसा का पाठ करें और आर्ती करें पूजन करने के बाद दुनों हाथ चोड़कर महाबली से प्रार्थना करें प्रार्थना करने के दोरान ही हनुमान जी को मीठा पान अरपित कर दीजिए। अगर प्रेम और सद्धा से सरुबार भक्त अपने भगवान को उनकी प्रिय वस्तुएं अरपित करें तो करुणा निधान का हिर्दय विहल हो उड़ता है। फिर भगवान भी अपने प्रिभक्तों को उदास पर परिशान नहीं रहने देते। इसलिए आप बजरंग बली को उनका प्रिय पान अरपित करेंगे तो आपके मन की हर छोटी बड़ी शाप पूरी कर देंगे बजरंग बली हनुमान। एस्टो तक एप पर आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्टो तक एप और चिटकी में जुड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से।